अस्सलाम वालेकुम गर्ल्स, कल हमने आपको फुल फेस Threading करना सिखाया था। आज हमारा arm and legs Threading है, तो उसके लिए हम सबसे पहले Threading मटेरियल रेडी कर लेंगे। आर्म और legs की Threading के लिए हमें ज़्यादा चीज़ों की ज़रूरत नहीं है। Threading मटेरियल में हमें चाहिए थ्रेड, वाटर, फिटकड़ी, कॉटन, टैल्कम पाउडर और सूथिंग लोशन। आप सोच रहे होंगे कि इसमें फिटकड़ी की क्या ज़रूरत Threading में, तो गर्ल्स ये एक सीक्रेट है जो हम आपको एंड में बताएंगे, तो इसके लिए आपने एंड तक वीडियो देखनी है। जैसा कि आपको प्रीवियस क्लास में धागे को होल्ड करना, धागे को रेडी करना और चलाना बता चुकी हैं, वैसे ही आपने थ्रेड को रेडी करना है और और क्लाइंट की स्किन को टाइट कर कर आपने Threading अपोजिट डायरेक्शन में, जहाँ से बालों की साइड अपोजिट डायरेक्शन हो वहाँ से आपने Threading चलाना स्टार्ट करना है। जैसे ही आप अपने लेफ़्ट हैंड को नीचे करेंगे तो हमारा ट्रायंगल छोटा होकर बाल निकालना शुरू कर देगा। इसी तरह आपने अपने फुल बाजू की Threading कर लेनी है। आपने धागे को ज़ोर से दबा दबा कर नहीं करना, जस्ट आपको महसूस हो कि आपकी स्किन पर धागा चल रहा है, नहीं तो आपकी स्किन पर एलर्जी हो सकती है या कट लग सकते हैं। बस आपने सॉफ्टली हाथ से, नरम से, मतलब नरमी से आपने Threading करनी है। Threading के दौरान आपने क्लाइंट को कहना है कि अपने दूसरे हाथ से अपनी स्किन को टाइट कर ले, क्योंकि इससे कट लगने के चांसेस कम होते हैं। जब Threading हो जाए तो आप सूथिंग लोशन भी लगा सकते हैं। जहाँ पे आपको लगे कि एलर्जी हो रही है या आपको स्वेलिंग महसूस हो तो आप वहाँ पे सूथिंग लोशन, टोनर या रोज़ वाटर भी यूज़ कर सकते हैं। अब बारी आती है सीक्रेट की, तो गर्ल्स फिटकड़ी हमारी हेयर ग्रोथ को कम करने के लिए बहुत ही अमेजिंग इंग्रेडिएंट है। आपने हाफ़ टेबल स्पून फिटकड़ी लेनी है पीसी हुई, मतलब पाउडर बना लेना है उसका, और कप का तीसरा हिस्सा पानी लेकर उसमें मिक्स कर लें और कॉटन की मदद से उस एरिया पर लगाना है जहाँ पे आपने Threading की है। ये अमल आपने थ्री मंथ लगातार जारी रखना है, इससे आपकी हेयर की ग्रोथ कम होते होते ख़त्म हो जाएगी। तो गर्ल्स है ना अमेजिंग टिप। अब आ जाए नेक्स्ट पोस्ट पर, जहाँ पे हम आपको प्रैक्टिकली बाजू की और legs की Threading करना सिखाएंगे।